डिम्पल और rajeshkhanna के रिलेशंस को गहराई से जानते हैं। देखते ही देखते राजेश और डिम्पल के रिश्ते में दरार आने लगी। राजेश और tinamunim के अफेयर की खबरें उड़ी तो झगड़े की कोई सीमा नहीं रही। आखिरकार 1982 में डिम्पल राजेश को छोड़कर अपनी दो बेटियों के साथ घर लौट आई। राजेश से अलग होने के बाद डिम्पल खुद को साबित करना चाहती थी, जिसका एकमात्र सहारा था फिल्मों में वापसी। डिम्पल के एक दोस्त ने डायरेक्टर rameshsippy को बताया कि वो कमबैक करना चाहती है। रमेश ने उन्हें स्क्रीन टेस्ट के लिए बुलाया। डिम्पल 11 इयर्स के बाद कैमरे के सामने आई थी। उनका कॉन्फिडेंस इतना कम हो चुका था कि वो कैमरे के सामने आते ही कांपने लगी। टेस्ट खराब रहा, लेकिन रमेश ने उन्हें कास्ट कर लिया। फिल्म थी सागर, जिसमें उन्हें पहली फिल्म बॉबी के हीरो ऋषि कपूर और कमल हसन के साथ कास्ट किया गया। फिल्म एक साल बाद रिलीज हुई, जिसमें पहले डिम्पल की फिल्म जख्मी शेर रिलीज हो गई। मंजिल मंजिल, एतबार और अर्जुन के बाद 1985 में डिम्पल की फिल्म सागर रिलीज हुई। डिम्पल के टॉपलेस सीन के कारण फिल्म की खूब आलोचना हुई। हालांकि इसे 58th एकेडमी अवार्ड में भेजा गया। काश, इंसानियत का दुश्मन और जख्मी औरत जैसी बेहतरीन फिल्में देते हुए डिम्पल ने इंडस्ट्री में खूब कामयाबी हासिल की। मंजिल मंजिल और एतबार जैसी फिल्मों में साथ काम करते हुए dimplekapadia और sunnydeol की नज़दीकियां बढ़ गई। दोनों करीब 11 इयर्स तक रिलेशन में रहे, लेकिन जब इस रिश्ते से सनी की शादीशुदा जिंदगी में दिक्कतें बढ़ी तो दोनों अलग हो गए। उस समय डिम्पल की बेटियां सनी को छोटे पापा कहती थी। 1992 की फिल्म दुश्मन देवता में dimplekapadia को sunnydeol के पिता dharmendra के साथ कास्ट किया गया था। दोनों का फिल्म में किसिंग सीन भी था, जबकि डिम्पल dharmendra से 21 इयर्स छोटी थी। इस सीन के चर्चा में रहने का कारण ये भी था कि उसी समय dimplekapadia sunnydeol के साथ डेट कर रही थी। हालांकि इस बात से dharmendra अनजान थे। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक जब डिम्पल को ये स्क्रिप्ट दी गई थी तो उसमें किसिंग सीन नहीं था। जब बाद में इसे जोड़ा गया तो डिम्पल काफी नाराज हुई। उन्होंने डायरेक्टर के दबाव में सीन शूट तो किया, लेकिन बाद में इसकी डबिंग से इनकार कर दिया। हालांकि बाद में उन्हें मानना ही पड़ा। rajeshkhanna का घर छोड़ने के बाद भी डिम्पल ने बेटियों के लिए उनसे रिश्ता रखा। दोनों कई पब्लिक इवेंट में साथ नजर आते थे। 1990 में rajeshkhanna की फिल्म जय शिवशंकर रिलीज हुई थी। इस फिल्म में dimplekapadia rajeshkhanna के साथ नजर आई। शूटिंग के समय एक बार राजेश की तबीयत बिगड़ गई, लेकिन उनके होटल के बाहर चाहने वाले उनकी एक नजर पाने के लिए भीड़ लगाए बैठे थे। डिम्पल ने रेडिफ डॉट कॉम से बातचीत में ये किस्सा शेयर करते हुए बताया था कि राजेश ने सबके सामने जाने का फैसला किया तो डिम्पल ने उन्हें सनग्लासेस और शॉल दी। डिम्पल ने उनसे कहा, काका जी जब आप लोगों को देखो तो सामने मत देखना, आपकी साइड प्रोफाइल अच्छी लगती है। rajeshkhanna ने गुस्से से डिम्पल को देखा और जवाब दिया, अब तुम मुझे सिखाओगी।
राजेश का ये जवाब सुनकर वो डर गई और सबके सामने हाथ जोड़कर माफी मांगने लगी। 1982 में भले ही डिम्पल ने राजेश का घर छोड़ दिया था, लेकिन उन्होंने कभी तलाक नहीं लिया। कई प्रोग्राम में डिम्पल राजेश के साथ पहुंचती रही। ईयर 2012 में जब राजेश बीमार हुए तो डिम्पल ने उनकी खूब सेवा की। जब rajeshkhanna का निधन हुआ तो डिम्पल पूरे समय उनके साथ मौजूद रही। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।